प्रवार आज बात चुटें सरुर्व समीखा के बारे में तो करना इसकी आपके पास करी पहरा लिखाता मैंने दूस्का लिखाता आपके पास और यह तीसरा दिये है और आज मैंने स्वासा की लिख दिया है लेकिन कल हमने सिर्फ एक ही पार्ट फांगे आता उनली बन का ठीक है अब ऐसे सवाल आगा तो आपके बुक में यह लिखा हुआ है सरुर्व समीखा एक यह लिखेगा दो यह लिखेगा तीन यह लिखेगा चार कि इन चारों में से पुज़र एक का हमें यूज़ करना है लेकिन सवाल भी उसी तरा से जिया हुआ होगा सब्सक्राइब करते हुए इसका मान बताओ तता इसका मान बताओ अब मान लोग मैं ऐसा लिखेगा नहीं पर 2x-4y-4²-2 कि अ-धिय would you क्यों क्या वे स्य मानि प्रति यूज़ करना है कि वह पहलना है तम थे बताओ वह तो सब्सक्राइब को निश्ञा का सब्सक्राईब करना है A plus B, यह मतलब पहला, B मतलब दूसरा, तो उसमें गोई लिखा है, कि 1 का यूपियाओ करते हुए, इसका मान बताओ, तदा इसका मान बताओ, तो मैंने क्या लिखा, तो पहला प्रिक लो, कि मैंने पास 1 कौन था, दियो जी 1, यानि कि A plus B, पूर A की घात 2, बराबर क्यों होत यहाँ पर A का मान है 2X, लिखे दो आप, P यहाँ, A का मान है 2X, और B के लिखा पर कौन बैटा है, 3Y, तो रिखो B बराबर है 3Y, ठीक है, अब बें इन दोनों का मान, इस पोमुले के अंडर फिट कर दूँगा, तो मैं लिखो मैं यहाँ से, तो मेरा यह मान था, 2X प्लस 3 3Y की घाद 2 बराबर, अब दिखो, एक जगा पर 2X, और B की जगा पर 3Y, तो रखे दिखो आप, 2X पोमुले की घाद 2, ति प्लस दूसरा, यानि के भी कोन 3Y, उसकी घाद 2, ठीक है, फिर प्लस 2 गुणा, पहला गुणा दूसरा, तो मैंने गुणा की जगा पर यह नया सा या फिर आप एक नया यूस करो गया, आज से डोट, इससे बलते हैं, बिंदू ना बोलके डोट हो लगया, इमिश में, कि डोट बतलब यह भी मंटिप्लाइग बताता है, यह भी गुणा दिखो, तो इंटू 2X, एंटू 3Y, अब देखो, इससे आप खोल सकते हो, अब देखो, यहां भी नंबर आया, यह दूसरा नंबर, यह किसरा नंबर, तो नंबर की आपस में गुणा करो, दो दोनी 4, चार्टिया 12, और दोना एल्टाबेट आपस में चिपा दो, X into Y, ठीक है, यह आगे इसका सवाल में जवाब, लेकित दूसरा पार्ट है, आपने दो, तुम बोले साथ इसे कैसे करेंगे, अब तुम ने बचतानी के ताना ऐसे दी कह सकते हो, कि मैं 103 की गुणा, 103 में कर दू, मैं गोला इस गलब जवाब है, क्योंकि हमें नंबर की गुणा नंबर में नहीं करनी, हमें जैका आपस ने, कि पहले समिकाग का उपियोग करत सकते हैं, 100 प्लस 3, ठीक है, अब और इसी गात 2, तो मैं लिखोंगा, 103 का जब बार होगा, इन दोनों के जोन के बराबर, ऐसा आगया देगो, तो 100 प्लस इंदी गात 2, अब में अगर पहला वाला मान या यूज करोगा यहां पर, तो मेरे पास कोन है, कि हमें पता है, A प्ल प्लस 2 से गाबर, प्लस 2 गोना A इन दोनी, तो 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 तुम यह कह सकते हैं, यहां से कि सब देखो, हमारे पास A कमान सो आ जाएगा, और B कमान 3 आ जाएगा, तो अब में कैलिकोंगा इसके बारे में यहां से, कि 103 जो आपने लिखा था, तो उसको कहने कि गया, कि यहां पह A कमान सो रख गिया, B कमान 3 रख गिया, क्यों, मैंने आपको बता जिया है, देखो न, कि A के जगाब सो आ रहा है, और B के जगाब पर 3 तो एक की जगाब दो, यहांनि कि 100 की गाब 2, B के जगाब 3 उसकी गाब 2, पि प्लस 2 गोना A कमान गोना B कमान, ठीक है, अब इसको इसी गाब है, इसी गाब है 2, यहांनि कि 0 आ रही है, घाब के हिसाब से उसको डबल, अगर घाब 2 होगा तो डबल करूंगा, और अगर घाब 3 इसकी, तो उसी गाब 3 गोना कमाने के 6 पर दूबार है, तो आप इसकी गाब 2, तो यहांनि कि 100 का जीरो, ठीक है, फिक प्लस 3 इसकी गाबर 9 आपने याद कर रहता है, तो एक प्लस, तो को 2 गोना सो लेने के 200 इंटू 3, यादिके 600 आ रहना इसका मान या वड़ा, अब देख लो, अब आप 3 नंबर को आरां से जोन लोगे, पता कितना आएगा है, जल्दी बोड़ो, पर 9 प्लस 0 को पर दो नो आएगा यह एक 0 आएगी, फिरिये 6 आएगा, फिरिये 0, फिरिये 1, मान लोग त्वे समझ्वेन नहीं आगा जोना तो सबसे बेशन है, उसको आप, लिग्लाफ के बश्तन की तरह, पहला मेरे पास ए 10,000, यह रहा, फिर मेरे पास आठाएगा, इसने 600, यह लीदिया मैने, फिर मेरे और यह और 7-8 जाए गैने हादा आ देखु देखू यहां से 9 आएगा यहां से जिनोग हाएगा इसका चैनल ऐसा जिरा हतो है कि कतरा है सिर्भ एक ही डूर्ल क्मों डिसक्षवाएल अब तो को जानी है बैे सीच हप ज सब कर देखे हैं आप देखो तीसरा के सी यूज़ करना है किसरा जैसे तो आसान है तो देखते जाना है अब देखो अगर मैं बात करों किसरा देखो एक सवाल को सब्सक्राइब करते हुए यह बहुत आसान है मैंने लिए आपके लिए होमवर्ग मैं लिक्ता हूं इसमें कोई सवाल है एक बहुत अच्छा मुझा देखा आपकी बुक में लिखा हुआ है कि निम लिखित का मान बताओ क्या उसने लिखिए आपके पास किस सवाल है 501 गुणा 503 लेकिन पता उसमें क्या लिखा है उसने एक बहुत प्रही बात यह लिखी है यह जब बताओगे जब मैं इसमें यह वाला मान क्या उसने है जब तुम यह वाला रिजर्ट यूज करोगे मान बताओ इसका याकी यह ऐसा बिर्टा है तो बिटा मतलब यह होगा किसा नहीं समझ गया मुझे इसमें चोथा प्रोपर्टी यूज करना है क्यों कि देख लो आप इसकी तुनना करके देख लो एक ब्रेकेट यह रहा दूसरा ब्रेकेट यह लिखा हुआ है तो इसमें प्रोपर्ट यह होगा तो किताब ने आपकी मदद यह करती है सवाल देख बोलता है कि यह वाला मान बताओ जब इसे यूज करोगे तो कोई बड़ी बात नी पेटा पहले पर इस नम्डर को ऐसे लिखू मत देखो 500 प्लस एक 500 प्लस तीन क्यों बेटा यह मेरे पास आजा 500 यक को 500 प्लस एक कर दिया और टीर वाले को 500 प्लस तीन कर दिया तुमने क्या देता यहां पर X और यह भी X यानि यह 500 और 500 तो हो गया X का 1 यह गौर्णों में एक यह साइने इसले बोल रहा हूं यह रधा की तोनों अलग-अलग हैं यहां पर 1 और 3 अलग-अलग हैं तो मैं जोंगा अब इसकी दिशाब पर मैं ऐसा आप लोगों से बोलने वाला हूं देख लो बेटा पहले का वर्ण यह रहा प्लस A and D 1 तखत T यह रहा A plus D 5 तो की बाहर गोना पर यहां तो को ने X और प्लस A गोना T देख लोग-अब यह साब खोल दो भी किलर आम से क्या को गया सर 55, 25, 4, 0 क्यों बेटा तो यह दो जिरो भी कहना उनका बहुत हो रहा है तो उसके भी दो बना हो जाएक जिरो A plus 3 तो देख चार गोना पांच सो प्लस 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 चार गोना पांच सो प्लस प्लस चार थाज़े बीस और दो जिरो पहले सी फिक्स है इवनगा 2000 plus 3 तो बेटा अर इसको तो आप जोड़ गोगे ना तो मैं रिक्ताओं आपके लिए छोड़ जिसी कहानी और वर्क यह दी आज़ी क्लास तो हमारे पास चारो प्लस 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 पीन तो बहुत अच्छे से आप इसको बनाओगे ठीक है चारो झाल